हेलो स्टूडेंट्स, तो एक बार फिर से आज का वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज का वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं class 10th का साइंस का worksheet नंबर 12। class 10th का साइंस का worksheet नंबर 12 और ये जो वर्कशीट है 2/8/2021 का है, जिसमें हमें पढ़ना है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन के बारे में। केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन के बारे में पढ़ना है। तो देखो बच्चों, यहाँ पे सबसे पहले केमिकल रिएक्शंस क्या होता है। तो the process in which new substance with the new set of properties are form one और more substance is called chemical reaction. यानी कि ऐसा सब्सटेंस जिसमें एक न्यू प्रॉपर्टीज के साथ रिएक्शन करने के बाद नए पदार्थ का एक या एक से ज़्यादा नए पदार्थ का निर्माण करता है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, केमिकल रिएक्शन बोलते हैं। इसमें क्या होता है, the substance which take part in chemical reaction are called reactant. अब ऐसा सब्सटेंस जो केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है उसको हम रिएक्टेंट बोलते हैं। और वैसा substance which are form in a chemical reaction, और जिसमें केमिकल रिएक्शन बनने के बाद जो न्यू सब्सटेंस मिलेगा उसे प्रोडक्ट। जैसे कि carbon C plus O two, तो क्या हो गया बच्चों, सॉरी यहाँ पे इक्वेशन का साइन होगा सी ओ टू। तो यहाँ पे सी और ओ टू जो है ये क्या हो जाएगा बच्चों, रिएक्टेंट होगा। क्या होगा, रिएक्टेंट हो गया। और ओ टू जो सी ओ टू जो था बच्चों ये क्या हो गया, प्रोडक्ट हो गया। न्यू सब्सटेंस जो भी हमें मिला वो प्रोडक्ट हो गया। ओके स्टूडेंट्स, तो उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट। यहाँ पे कुछ देखो केमिकल रिएक्शन हमारे डेली लाइफ में एग्जांपल दे रखा है, बर्निंग जलना, लोहे में जंग लगना, रस्टिंग, डाइजेशन पाचन क्रिया, photosynthesis, batteries, fermentation, washing, baking. These are the all the examples of chemical reaction in our daily life. ठीक है, हमारे डेली लाइफ में केमिकल रिएक्शन का क्या था, एग्जाम्पल था। यहाँ पे है केमिकल रिएक्शन इंडिकेटर्स। अब क्या क्या मैं दिखाता था, change in colour, change in state, change in temperature, evolution of gas, ये सारे चीज़ क्या होता है कि केमिकल रिएक्शन में ये सब चीज़ होता है। रिएक्शन कलर बदल जाएगा उसमें ये। अब इसको हम लोग लिखते कैसे हैं स्टूडेंट्स, केमिकल रिएक्शंस को लिखते किस तरीके से हैं, तो ways of representation of chemical reaction. तो जैसे वर्ड इक्वेशन दिया हुआ मैग्नीशियम और ऑक्सीजन, ये मिलके क्या बनाया, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो ये, ये जो है ये एल एच एस में रिएक्टेंट, आर एच एस में इक्वेशन का इधर होता है ना, आर एच एस में प्रोडक्ट। तो यहाँ से क्या होगा, केमिकल यानी कि मैग्नीशियम में एम जी, ऑक्सीजन में ओ टू, तो मैग्नीशियम प्लस ओ टू क्या होगा, M G O, magnesium oxide. तो ये हमारा रिएक्टेंट हो गया, ये प्रोडक्ट हो गया। तो इस तरह से हम लोग उसे लिखते हैं। अब केमिकल इक्वेशन क्या होता है बच्चों, तो chemical equation can be represented by chemical equation. जो केमिकल रिएक्शन होता है उसको हम रिप्रेजेंट कैसे लिखते कैसे, तो केमिकल इक्वेशन के फॉर्म में लिखते हैं। It involves use of symbols of elements और chemical formula of the reactants and the product Mentioning their physical state. ऐसे इसमें क्या क्या होता है, जैसे जो भी रिएक्शन में होता है उसका हम जो इक्वेशन में जो एलिमेंट होता है उसका सिंबल लिखते हैं, उसका स्टेट लिखते हैं, फिजिकल स्टेट्स भी लिखते हैं, क्या है, इट इज अननेसेसरी कंडीशन भी लिखते हैं कि तापमान बढ़ रहा है कि प्रेशर वजह से हो रहा है, ये सब चीज़ हम लिखते हैं। ठीक है, देखो यहाँ पे हमें लिखा गया मैग्नीशियम को जो हम जलाते हैं तो क्या आता है, M G plus O two, two M G O. यहाँ पे देखो हालांकि इसका स्टेट्स नहीं लिखा, आप लोग लिखोगे ये सॉलिड है, ये ओ टू गैस है, ये M G O magnesium oxide gas एक क्या है सॉलिड बना। ठीक है स्टूडेंट, उसके बाद हम लोग आते हैं आज का वर्कशीट का क्वेश्चन की तरफ। तो बहुत ही आसान आसान सा जो है क्वेश्चन दे रखा है, फाइव क्वेश्चन है जो आपको करना है। फर्स्ट क्वेश्चन था स्टूडेंट्स, फर्स्ट जो क्वेश्चन था वो है how can we say that, हम कैसे कहेंगे जो गिवन चेंज, जो ये चेंज हो रहा है chemical reaction has take place, किसी में चेंजिंग में जो है उसमें केमिकल रिएक्शन हो रहा है, तो जिसमें न्यू सब्सटेंस का निर्माण होगा नए प्रॉपर्टीज के साथ, उसी में हम बोलेंगे कि ये केमिकल रिएक्शन हो रहा है। तो when a new substance with a new set of properties are form from one और मोर सब्सटेंस, एक और एक से ज़्यादा सब्सटेंस के साथ एक नया सब्सटेंस बनेगा, उसी को हम लोग केमिकल रिएक्शन बोलेंगे कि केमिकल रिएक्शन टेक प्लेस हो रहा था। क्वेश्चन टू था कि identify and write the chemical reaction from the given example. इस एग्जाम्पल से क्या लिखना था, केमिकल रिएक्शन लिखना था। पहला फोटोसिंथेसिस, दूसरा boiling of water, tearing of paper और डिफॉर्मेशन ऑफ कर्ड। तो इसमें से केमिकल रिएक्शन कौन कौन सा है, तो फोटोसिंथेसिस और फॉर्मेशन ऑफ कर्ड, ये दोनों है। तो यहाँ पे A and D are the example है केमिकल रिएक्शन, आप लोग लिख देना ऐसे photosynthesis and formation of curd are the example of chemical reaction. Okay students, third question देखो, हम यहीं पे क्वेश्चन में ही आपको बता देते हैं कि इसमें हमें प्रोडक्ट और रिएक्टेंट और प्रोडक्ट लिखना था। तो जैसे यहाँ पे सी ए सी ओ थ्री है, हम अभी बताए थे जो इक्वेशन का इधर होगा वो ये वाला, ये रिएक्टेंट होगा, इधर वाला प्रोडक्ट होगा। तो सी ए सी ओ थ्री में क्या लिखोगे, रिएक्टेंट, और C A O plus C O two, ये क्या आ गया बच्चों, प्रोडक्ट हो गया। इसी तरह से इसके नीचे वाला भी कर लेना, C H four plus O two reactant और ये जो है प्रोडक्ट हो गया। ठीक है स्टूडेंट्स, फोर्थ क्वेश्चन में हमें ये सभी का एक एक एग्जाम्पल लिख के बताना था कि कैसे में गैस रिवॉल्यूशन होता है, किसमें कलर चेंज होता है, ठीक है, ये सब चीज़। तो पहले देखो यहाँ पे लिख रखे chemical reaction showing the evolution of gas, तो burning of coal, change in substance colour during the chemical reaction, rusting of iron, chemical reaction showing the change in temperature when burning of fire, तो यहाँ लिख रखे जब फायर वुड हीट करता है तो उससे टेम्परेचर में बदलाव आता है। अगला जो क्वेश्चन था स्टूडेंट्स की अंजलि मदर भूल जाती है आटा को फ्रीजर में रखने के लिए गर्मी के समय, सुबह उगती है देखती है तो ऑब्जर्व करती है उससे डफ जैसा निकल रहा है, फर्मेंटेशन हो गया एक तरह से। क्या होगा, तो एक तरह का कौन सा चेंज था, फिजिकल चेंज या केमिकल चेंज था, एक तरह से केमिकल चेंज था। ओके स्टूडेंट्स, क्योंकि इसमें बैक्टीरिया का फॉर्मेशन हो गया, फंगाई, जिसके वजह से ये खराब हो गया, अब ये दोबारा से अपने फॉर्म में नहीं आ सकता है। ओके स्टूडेंट्स, आई होप कि देखो आज का सेशन आपका काफ़ी यूजफुल रहा होगा और आप लोग अच्छे से चीज़ों को समझे होंगे। तो आप कमेंट करके रिप्लाई जरूर करें आज का सेशन आपके लिए कितना यूजफुल था। तो फिर मिलते हैं बच्चों हम लोग अगली क्लास में, जब तक आप लोग घर पे सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।